यहां पर देखिए यहां पर देखिए यह आपको 12.2 का 2nd question आपको add करना है सबसे पहले इनके बीच में आप addition डालोगे 3MN plus में minus का 5MN plus में 8MN plus में minus का 4MN मैंने just इनके बीच में addition डाला है 3MN plus and minus minus 5MN plus में 8MN plus minus minus में 4MN 3MN and 8MN दोनों positive हैं कितना हो गया 11MN minus के 5 minus के 4 कितना हो गया minus 9MN 11 में से 9MN subtract होगा तो कितना रह जाएगा 2MN आपका answer है now come to the second part first आपका इनके बीच में आप क्या करोगे minus में 8TZ को में हटा कर पलस डाल दीजी 3TZ minus में Z plus में Z minus में T अब देखें हम T T collect करते हैं 1T and ये positive T ये negative cancel हो जाएगा then minus के ये positive Z ये negative Z क्या रहे गया minus 8TZ plus में 3TZ minus के 8 में से plus का 3 subtract होगा तो minus के 5TZ आपका answer है उसके बाद come to the third part third part में आपको given है minus 7MN this equation addition का sum है बेटा सबसे पहले कुमाज को हटा के आप क्या करोगे add यानि plus का sign डाल दीजीए plus 5 कुमा 12MN plus में 2 यहाँ पे कुमा है यहाँ पे पलस 9MN minus 8 पलस में कुमे की जगह पे पलस और यह है minus का 2MN minus में 3 now solve minus 7MN पलस में 5 पलस में 12MN पलस में 2 पलस में 9MN और यह है minus का 8 plus and minus का क्या हो जाएगा 2MN minus में 3 MN collect कीजिए सबसे पहले इन MN को आगे लिखे minus का 7MN पलस का 12MN पलस के 9MN और minus का 2MN आपने सबी MN को collect किया उसके बाद constant पलस का 5 पलस के 2 माइनस का 8 and minus 3 12 and 9 positive 20MN हो गई 12 and 9 फिर minus के 7 minus के 2 minus के 9MN और फिर यहां पे देखे 5 and 2 पलस के 7 and minus के 8 3 11 21 में से 9 जाएगा तो कितना रह गया 12MN और यहां पे 11 में से 7 जाएगा तो minus 4 Now come to the fourth part यह आपकी question है add करना है सभी को तो कुमाज को हटाके पलस डालिए यहां पे positive B minus A plus 3 यहां पे plus sign A minus B plus 3 सभी A को collect कीजिए A minus A and positive A again B plus का B यह आपकी B है plus B again plus B and last में minus B 3, 3 and 3 एक minus का है और 2, 3 positive है आपकी 1 positive, negative cancel यहां पे रह गया only 3 similarly B से B cancel यहां पे क्या रह गया plus B एक 3 से एक 3 cancel और plus में क्या रह गया 3 Now come to the fifth part fifth समिछ this सभसे पहले हम collect करते X वाली ट्रम को दीखिया आपे 14X this ट्रम X वाली only X वाली minus में 7X only this उसके बाद Y वाली only Y वाली 10Y this and minus 10Y this उसके बाद देखिये X Y वाली हम collect करते है minus का 12XY and plus का 8XY सूरी बिटा मैं आपको बताना भूल गई आप सबसे पहले इनके बीच में पलश डालेंगे पलश डाले पहले 14X plus में 10Y minus में 12XY minus में 13 यह कुमा यहां पे plus 18 minus में 7X minus में 10Y plus में 8XY and यहां पे कुमा है तो plus में 4XY तो हमने यहां पे collect किया देखी 14X and minus 7X उसके बाद 10Y minus 10Y 10Y and minus 10Y फिर XY वाली collect करेंगे minus 12XY plus 8XY and plus में 4XY उसके बाद constant term minus में 13 and यह देखी हां पे क्या है minus का 13 plus का 18 है minus 13 and plus में आपका क्या है 18 है तो अब इसको solve कीजिए 14 में से 7 जाएगा 7X 10Y positive negative cancel minus के 12XY minus के 12XY और यह दोनों positive है यह plus के 12XY हो जाएगा दिस दिस एड़ करोगे minus के 13 में plus का 18 एड़ करोगे तो plus का 5 रह जाएगा solve कीजिए इसको 7X और यह positive negative cancel plus में 5XY जोर answer